नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज से शुरू हो रहा झारखंड एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप। झारखंड एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप के मुकाबले शुक्रवार से मोरहाबादी स्थित मरांगोम के जयपाल सिंह स्टेडियम में खेले जाएंगे। प्रतियोगिता के लिए भारतीय टीम समेत कोरिया, जापान व मलेशिया की टीमों ने बुधवार को जमकर पसीना बहाया। वहीं प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए चीन व थाईलैंड की टीमें बुधवार को Ranchi पहुंच गई है। दोनों टीमों का एयरपोर्ट पर गर्मजोशी से स्वागत किया गया। चैंपियनशिप के पहले दिन तीन मैच खेले जाएंगे। बता दें, मेजबान भारत का सामना थाईलैंड से रात साढ़े आठ बजे से, वहीं जापान का मलेशिया से शाम चार बजे व चीन का कोरिया से शाम सवा छः बजे से होगा। बुधवार अरुण कुमार सिंह, अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग झारखंड की अध्यक्षता में हॉकी स्टेडियम स्थित कॉन्फ्रेंस हॉल में आयोजित बैठक में तैयारियों की अंतिम रूप से समीक्षा करते हुए सफल आयोजन को लेकर विचार विमर्श किया गया। फसल राहत योजना को लेकर झारखंड के अन्नदाता उदासीन। झारखंड में साल 2022 की तरह इस साल भी मानसून ने किसानों को धोखा दे दिया है। जब राज्य के किसानों को खरीफ फसल के लिए पानी की जरूरत थी तब बारिश नहीं हुई, लिहाजा खेती बाड़ी पर खराब असर पड़ा। राज्य के लगभग 28 लाख हेक्टेयर जमीन में से 10 लाख हेक्टेयर जमीन खाली रह गई। वहीं जिन किसानों ने किसी तरह धान और अन्य खरीफ की फसल लगाई उसकी उपज कैसी होगी उस पर ग्रहण लगा हुआ है। इस परिस्थिति को देखते हुए राज्य सरकार ने झारखंड फसल राहत योजना को इस वर्ष भी चालू रखा है, लेकिन हैरत की बात यह है कि बेहद खस्ता हाल स्थिति में होने के बावजूद किसान इस योजना के तहत निबंधन नहीं करा रहे। राज्य में करीब 45 लाख से अधिक किसानों में से 13 लाख से कुछ ही ज़्यादा किसानों ने निबंधन कराया है। झामुमो की बैठक में मुख्यमंत्री ने कार्यकर्ताओं को दिए कई निर्देश। सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा की राज्य संगठनात्मक बैठक Ranchi के सोहराई भवन में हुई। इस बैठक में मुख्यमंत्री और पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन भी शामिल हुए। राज्य के सभी जिला अध्यक्षों, जिला सचिवों, ब्लॉक अध्यक्षों और ब्लॉक सचिवों के साथ हुई इस बैठक में सभी को संगठन को मजबूत करने के साथ साथ चुनावी तैयारियों में जुटने का निर्देश दिया गया। इसके साथ ही झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन ने सरकार की जनकल्याणकारी योजनाओं को जनता के बीच ले जाने के निर्देश भी कार्यकर्ताओं को दिए। बैठक के बाद मुख्यमंत्री और झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन ने कहा है कि राजनीतिक दल अक्सर चुनाव के लिए तैयार रहते हैं। यह बैठक पहले होनी थी, लेकिन किसी न किसी कारण से नहीं हो सकी। उन्होंने कहा कि राजनीति में पाठशालाएं चलती रहती है, हमें संगठन को मजबूत करना है।
पीएम मोदी झारखंड से शुरू करेंगे संकल्प यात्रा। केंद्र सरकार की उपलब्धियों, योजनाओं और उनके लाभों को सीधे जनता तक पहुंचाने के लिए केंद्र सरकार की विकसित भारत संकल्प यात्रा की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 15 नवंबर को झारखंड से करेंगे। भगवान बिरसा मुंडा जयंती जनजाति गौरव दिवस पर खूंटी में उनके जन्म स्थल उलिहातू से शुरू होने वाली यह यात्रा 25 जनवरी 2024 तक चलेगी। इस दौरान जनता के बीच सूचना, संचार व शिक्षा वैन देश भर में घूमेगी। वहीं ग्रामीण क्षेत्रों में 2500 व शहरी क्षेत्रों में 200 वैन जाएगी। केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्रालय के सचिव अपूर्ण चंद्र ने कहा है कि यह यात्रा पूरी तरह से सरकारी है। इसका उद्देश्य ग्रामीण भारत में केंद्र की कल्याणकारी योजनाओं के कार्यान्वयन को सुनिश्चित करना है। झारखंड में पाँच लाख मतदाता बढ़े, बीस हजार दिव्यांग वोटर्स घटे। झारखंड में पिछले दस महीने में पाँच लाख उनतीस हजार मतदाता बढ़ गए हैं। इसमें से दो लाख पंद्रह हजार पुरुष और तीन लाख चौदह हजार महिला मतदाताओं की बढ़ोतरी हुई है। वहीं बीस हजार दिव्यांग मतदाताओं में कमी आई है। मतदाता सूची पुनरीक्षण में यह आंकड़े निकलकर सामने आए हैं। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इसकी जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि 27 अक्टूबर से 9 दिसंबर तक दूसरे चरण के घर घर मतदाता सर्वेक्षण का काम शुरू होगा। इसमें 1 अक्टूबर 2024 तक 18 वर्ष पूरा करने वाले छात्र छात्राओं से भी फॉर्म छः भरवाया जाएगा और उसी आधार पर उसका मतदाता पहचान पत्र बनेगा। झारखंड में खुलेंगे 1500 किसान समृद्धि केंद्र। भारत सरकार गुणवत्तापूर्ण खाद बीज बेचने वाली दुकानों को किसान समृद्धि केंद्र के रूप में विकसित कर रही है। किसानों को एक ही छत के नीचे खेती बाड़ी से जुड़ी जानकारियां और सुविधाएं मुहैया कराने के उद्देश्य से केंद्र सरकार ने यह महत्वाकांक्षी योजना शुरू की है। बता दें, झारखंड के विभिन्न जिलों में 1500 किसान समृद्धि केंद्र खोलने की योजना है। अब तक यहाँ 400 से अधिक केंद्र चयनित किए जा चुके हैं, शेष की तलाश जारी है। किसान समृद्धि केंद्र गांव से लेकर जिला स्तर तक खोले जाएंगे। जिला स्तर पर इसके लिए कम से कम 2000 वर्ग फीट की दुकान होनी चाहिए, जबकि प्रखंड स्तर पर 200 और गांव स्तर पर 50 वर्ग फीट में केंद्र शुरू किया जा सकेगा। गांव स्तर के केंद्र पर किसानों के बैठने की व्यवस्था होगी। अमन श्रीवास्तव गिरोह का कुख्यात अपराधी नेपाली गिरफ्तार। मोहम्मद उर्फ नेपाली अमन श्रीवास्तव गिरोह का कुख्यात अपराधी है। उसके ऊपर एक दर्जन से अधिक आपराधिक मामले विभिन्न थानों में दर्ज हैं। एटीएस के चंगुल से फरार होने के बाद वह अपना ठिकाना लगातार बदल कर रह रहा था। इसी बीच एटीएस की टीम को यह सूचना मिली कि मोहम्मद उर्फ नेपाली रांची के अरगोड़ा रेलवे स्टेशन के पास देखा गया है। जानकारी मिलने के बाद एटीएस ने अरगोड़ा इलाके में नजर रखनी शुरू की। इस दौरान अरगोड़ा में मोहम्मद के कुछ रिश्तेदार भी देखे गए। तब एटीएस को यह पक्का विश्वास हो गया कि जरूर मोहम्मद भी अरगोड़ा इलाके में भी है।
Ranchi बीच बाजार से बंदूक और गोली के साथ चार गिरफ्तार। राजधानी में नामकुम थाना क्षेत्र के सदाबहार चौक के पास एक गैरेज से पिस्टल और गोली के साथ चार लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। वरीय पुलिस अधिकारियों को मिली सूचना के आधार पर नामकुम पुलिस ने कार्रवाई करते हुए बुधवार की शाम इन सभी को गिरफ्तार किया है। इसके पास से पिस्टल, गोली सहित अन्य सामान भी बरामद हुए हैं। मिली जानकारी के अनुसार वरीय पुलिस अधिकारी को किसी ने फोटो वीडियो भेजा था। वीडियो में हथियार लहराते दो तीन युवक दिख रहे थे। सूचना देने वालों ने फोटो वीडियो के साथ यह भी बताया है कि ये सब किस जगह हैं। इसके बाद वरीय पुलिस अधिकारी ने तुरंत नामकुम थाना को जांच कर कार्रवाई के निर्देश दिए। बाबूलाल की संकल्प यात्रा पर झामुमो का तंज। झारखंड भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी की संकल्प यात्रा का समापन 28 अक्टूबर को Ranchi के हरमू मैदान में होगा। इस कार्यक्रम में भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा भी मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होंगे। भाजपा के संकल्प यात्रा को लेकर झारखंड मुक्ति मोर्चा ने तंज कसा है। झारखंड मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव विनोद पांडे ने कहा है कि बाबूलाल की संकल्प यात्रा का कितना जन समर्थन मिला है, इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि उसका समापन राजधानी के हरमू मैदान में हो रहा है। एशियाई महिला हॉकी चैंपियनशिप के लिए पुलिस की तैयारी पूरी। राजधानी Ranchi में होने वाले एशियाई महिला हॉकी चैंपियनशिप के आयोजन को लेकर सुरक्षा तैयारियां पूरी कर ली गई है। गुरुवार को सुरक्षा में तैनात जवानों की अधिकारियों ने ब्रीफिंग की, साथ ही साथ पूरे स्टेडियम में सुरक्षा इंतजामों का जायजा भी लिया। स्टेडियम के भीतर चाहे वह वीवीआईपी हो या बॉडीगार्ड, कोई भी अपने हथियार अंदर लेकर नहीं जा पाएगा। ब्रीफिंग के दौरान विशेष तौर पर पुलिसकर्मियों को इस बात की हिदायत दी गई है। बता दें, एशियाई महिला हॉकी चैंपियनशिप का आगाज 27 अक्टूबर से हो जाएगा, इसलिए 26 अक्टूबर को ही सुरक्षा ड्रिल सहित तमाम तैयारियों को अंतिम रूप दे दिया गया है। Ranchi के बेस्ट पंडाल का अवार्ड 29 को। दुर्गा पूजा खत्म होने के बाद अब नगर निगम की तरफ से 29 अक्टूबर को जारी होने वाली बेस्ट पंडाल के अवार्ड का इंतजार पूजा समिति के लोगों को है। नगर निगम की तरफ से 20 अक्टूबर को ही बेस्ट पंडाल के आकलन के लिए टीम का गठन कर दिया गया था। बता दें, 20 अक्टूबर से 25 अक्टूबर तक नगर निगम के द्वारा गठित की गई टीम ने सभी पंडालों का निरीक्षण किया। निरीक्षण के बाद 27 अक्टूबर गुरुवार को निगम की तरफ से गठित की गई टीम रिपोर्ट सौंपेगी और फिर उसके बाद निगम के अधिकारी 29 अक्टूबर को बेहतर करने वाले पंडालों को पुरस्कृत करेंगे।
मिशन 2024 के लिए एक्शन मोड में Cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ताओं को ललकारते हुए कहा है कि वे चुनाव की तैयारियों में जुट जाएँ। Hemant सोरेन ने कहा है कि राज्य की जनता ने बहुत उम्मीदों के साथ हमें अपना समर्थन दिया है। जनता के इस विश्वास पर सरकार के साथ साथ संगठन की भी ज़िम्मेदारी बनती है कि वह खरा उतरने का काम करे। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि सरकार ने पिछले चार साल में कई योजनाएँ चलाई हैं। संगठन के लोगों का भी यह दायित्व बनता है कि इन योजनाओं को जनता तक ले जाने का काम करे ताकि उसका फायदा अंतिम व्यक्ति तक पहुँचे। Hemant सोरेन गुरुवार को पार्टी के जिला अध्यक्ष, सचिव और प्रखंड अध्यक्ष व सचिवों को संबोधित कर रहे थे। झारखंड के पूर्व सीएम रघुवर दास ने बीजेपी से दिया इस्तीफा। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता छोड़ दी है। बृहस्पतिवार को नई दिल्ली में राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मिलकर उन्होंने प्राथमिक सदस्यता से त्याग दे दिया है। दिन में उन्होंने पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से भी मुलाकात की थी। इसके बाद उन्होंने बीजेपी के राष्ट्रीय संगठन महामंत्री बी एल संतोष से भी मुलाकात की। बता दें कि रघुवर दास 31 अक्टूबर को उड़ीसा के राज्यपाल के रूप में शपथ लेंगे, इसलिए उन्होंने बीजेपी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। नवरात्रि के दौरान ही राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उन्हें उड़ीसा का राज्यपाल नियुक्त किया था। मानव तस्करी रोकने के लिए तमिलनाडु के तर्ज पर एक्शन प्लान। झारखंड में मानव तस्करी रोकने के लिए सरकार तमिलनाडु की तर्ज पर एक्शन प्लान तैयार कर सकती है। इसके लिए आठ बिंदुओं पर एजेंडा तैयार किया गया है। इन पर कार्रवाई के लिए दो नवंबर को मुख्य सचिव बैठक करेंगे। मामले में सीआईडी डीजी अनुराग गुप्ता ने सुझाव दिया है कि अगर राज्य के बाहर काम के लिए जाने वाले मजदूरों का डाटाबेस हो तो इस पर रोकथाम लगाने में सहायता मिलेगी। अगर राज्य में ऐसी कोई व्यवस्था लागू हो जिसमें यह प्रावधान हो कि राज्य से बाहर जाने वाले मजदूर खुद अपने आप को राज्य की किसी इकाई के पास रजिस्टर्ड कराते हैं तो राज्य सरकार के पास इसका डाटा भी होगा। इस व्यवस्था को लागू करने के लिए तमिलनाडु में Tamil Nadu manual worker regulation act है। इस अधिनियम को राज्य में भी लागू किया जा सकता है। कोल्हान के जंगल में सर्च ऑपरेशन। पश्चिमी सिंहभूम ज़िले के कोल्हान जंगल में गुरुवार को सर्च ऑपरेशन के दौरान नक्सलियों के बनाए स्पाइक होल की चपेट में आने से सीआरपीएफ साठ बटालियन के सब इंस्पेक्टर परविंद्र सिंह घायल हो गए। उनके पांव में लोहे का रॉड आर पार हो गया है। उन्हें एयरलिफ्ट कर Ranchi के मेदांता अस्पताल में भर्ती कराया गया। दूसरी तरफ़ सुरक्षा बलों को भारी सफलता मिली है। वहीं नक्सलियों के कैंप को ध्वस्त कर भारी मात्रा में सामान बरामद किया गया। जिला पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने इसकी पुष्टि की है। जानकारी के अनुसार टोटो और गोइलकेरा थाना क्षेत्र के जंगलों में नक्सलियों के खिलाफ लगातार अभियान चल रहा है।
साहेबगंज में बढ़ रहे डेंगू के मामले। साहेबगंज जिले में डेंगू का प्रकोप थमने का नाम नहीं ले रहा है। जिले में डेंगू के मामले दो सौ उनासी हो गई है। दुर्भाग्य की बात यह है कि सदर अस्पताल के सेंट्रल लैब में डेंगू जांच किट भी समाप्त हो गया है। उन्नीस अक्टूबर से ही संभावित डेंगू पीड़ितों की जांच नहीं हो पा रही। लैब में 110 मरीजों के सैंपल जांच के लिए पड़े हैं। इन सैंपल को अब भी किट का इंतजार है। जब किट आएंगे तब जाकर इन सैंपल की जांच हो पाएगी। वहीं डेंगू के बढ़ते प्रकोप को लेकर जिले के लोग भयभीत हैं। इस संबंध में जिला मलेरिया सलाहकार डॉक्टर सत्ती बाबू डाबरा ने बताया है कि सदर अस्पताल के सेंट्रल लैब में 19 अक्टूबर से ही डेंगू जांच का किट समाप्त हो गया है। झारखंड में हर दिन हो रही पांच हत्याएं, बाबूलाल मरांडी। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने बृहस्पतिवार को सूबे के मुखिया हेमंत सोरेन पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा है कि हेमंत सोरेन के राज में कानून व्यवस्था बदहाल है। हर दिन राज्य में पांच लोगों की हत्या हो रही है, लूट बलात्कार की घटनाएं हो रही है। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल ने कहा है कि यह बीजेपी नहीं कह रही, केंद्रीय गृह मंत्रालय के आंकड़े बता रहे हैं। उन्होंने कहा है कि झारखंड में कानून व्यवस्था की इतनी बुरी दशा पहले कभी नहीं थी। बाबूलाल मरांडी या अर्जुन मुंडा की सरकार में अपराधी अपराध करने से डरते थे, लेकिन जब भी हेमंत सोरेन की सरकार बनती है अपराधी बेखौफ हो जाते हैं। पलामू टाइगर में दिखा बाघ, वन विभाग ने जारी किया अलर्ट। झारखंड के पलामू टाइगर रिजर्व में एक बार फिर बाघ देखा गया। पीटीआर के उत्तरी प्रमंडल में ट्रैक्टर गार्ड व ग्रामीणों ने बाघ को देखा है। बाघ देखे जाने की सूचना मिलने के बाद वन विभाग की टीम वहां पहुंची और बाघ के पगमार्क, स्टेट व बाघ के बाल बरामद किए हैं। वन विभाग की टीम को अलग अलग जगहों पर गायों के अवशेष भी मिले हैं। वहीं माना जा रहा है कि उसी बाघ ने उन गायों का शिकार किया है। पीटीआर के डायरेक्टर कुमार आशुतोष ने बाघ को देखे जाने की पुष्टि की है। उन्होंने कहा है कि बाघ की सभी गतिविधियों पर विशेष नजर रखी जा रही है। बाघ दिखने के साथ ही एक बार फिर से पलामू टाइगर रिजर्व के पदाधिकारियों में खुशी की लहर है। करीब छह माह पहले बाघ को पलामू टाइगर रिजर्व के कुटकू प्रक्षेत्र में देखा गया था। झामुमो हर चुनाव के लिए तैयार, हेमंत सोरेन। झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पार्टी के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं को एकजुट होकर मिशन 2024 के लिए कमर कसने का निर्देश दे दिया है। हेमंत सोरेन ने कहा है कि झामुमो हर चुनाव के लिए तैयार है। जनता की उम्मीदों पर उनकी सरकार खरा उतर रही है। राज्य में 16 नवंबर से सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के माध्यम से झामुमो के पदाधिकारी अपनी पूरी ताकत झोंकेंगे। सीएम ने राज्य भर के जिला प्रखंड अध्यक्ष और सचिवों के साथ गुरुवार को संगठनिक बैठक की अध्यक्षता की और कई दिशा निर्देश दिए गए। धन्यवाद।